Hello everyone, good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी बीएड एडमिशन 2023 के बारे में कि बीएड की कॉलेज में क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी एंड इसका जो है पहला एग्जाम कब होगा, एग्जाम सेमेस्टर वाइज होता है या ईयरली बेस होता है, कितने नंबर का टोटल एग्जाम होता है, सिलेबस क्या है, टीचिंग कब लगती है, किस ईयर में लगती है, कौन से सेमेस्टर में लगती है और कौन सा सब्जेक्ट बीएड में लें ताकि अच्छा नंबर आए। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अगर आप लोग बीएड में एडमिशन ले लिए हैं या लेने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरी ज़रूर देख लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यूपी बीएड टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके और आगे भी हेल्प मिलेगी। एडमिशन आपका हो गया है, जैसे एग्जाम में अच्छे नंबर कैसे लाए जाते हैं, कॉपी कैसे लिखी जाती है, प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाई जाती है, टीचिंग्स में क्या-क्या करना होता है, सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगे। और, और आगे जो है आप लोग टेट सीटेट का एग्जाम देंगे तो उसको कैसे फर्स्ट अटैम्प्ट में क्वालिफाई करें वो भी तरीका आपको मैं बताऊंगा। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस चैनल से आपको निश्चित मदद मिलेगी। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्लासेस जो है बीएड की कब से स्टार्ट होंगी। देखिए, क्लासेस जो स्टार्ट होंगी आपकी वो स्टार्ट होंगी 20 नवंबर के बाद। कब से स्टार्ट होंगी बीएड की क्लास? 20 नवंबर के बाद आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। ओके, 100% आपकी जो है 20 नवंबर के बाद क्लास स्टार्ट हो जाएगी। ओके, चलिए पहला एग्जाम इसका कब होगा? देखिए मैं बता देता हूं, अगर आपके कॉलेज में सेमेस्टर वाइज एग्जाम है, वहां पे सेमेस्टर वाइज अगर एग्जाम होता है तो आपका एग्जाम नवंबर से आप लोग 6 मंथ ऐड कर लीजिए। आपका दिसंबर हो गया, जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया, अप्रैल हो गया, मई हो गया, तो आपका जो एग्ज़ाम होगा डियर वो मई तक में होगा पहला, अगर आपका सेमेस्टर वाइज है। अब आपको नहीं पता होगा कि मेरे कॉलेज में सेमेस्टर वाइज हो रहा है या ईयरली बेस हो रहा है, तो आपको पता चल जाएगा, एडमिशन ले लिए होंगे तो आपको पता चल गया होगा। ओके, नहीं पता है, नहीं जानकारी है कि सेमेस्टर वाइज है या ईयरली बेस है तो आप पता करिए कॉलेज में, आपको खुद ही वहां पे बता देंगे। ओके, तो छः महीने बाद आपका एग्जाम 100% हो जाएगा, 5 महीने बाद भी हो सकते हैं। इस बार का जो सत्र है थोड़ा लेट है क्योंकि लेट फॉर्म आया था। ओके ना, तो यहाँ पे आपका जो एग्जाम होगा डियर मई तक में हो जाएगा। अगर ईयरली बेस है तो आप लोग 10 से 11 माह ऐड कर लीजिए नवंबर से, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई एंड यहाँ पे जून हो गया, जुलाई हो गया, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अक्टूबर हो गया, नवंबर हो गया, तो आपका एग्ज़ाम एक साल बाद यानी कि 11 माह बाद आपका एग्ज़ाम होगा अगर आपका ईयरली बेस एग्ज़ाम है, ओके ना। तो इस तरीके से एग्ज़ाम इसके होते हैं। सेमेस्टर वाइज में हर छः महीने में पेपर होते हैं, ईयरली बेस में केवल दो ही पेपर होते हैं, एक साल में एक पेपर, दूसरे साल में एक पेपर और हो गया आपका, दो पेपर हो जाते हैं। सेमेस्टर में आपके टोटल चार एग्जाम होते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्या है कि सेमेस्टर वाइज है या ईयरली बेस, मैंने बता दिया ना, आप लोग कॉलेज से कांटेक्ट कर सकते हैं, आपके जो भी सीनियर हों या वहाँ के टीचर हों तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं कि सर कॉलेज में सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम होता है या ईयरली बेस होता है, ओके। चलिए कितने नंबर का पेपर होता है, फर्स्ट सेमेस्टर के हम बारे में बात करेंगे हम। देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का जो पेपर होता है डियर वो 500 नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है? 500 नंबर का पेपर होता है, ओके। ये मैं बता दूं हर यूनिवर्सिटी का पैटर्न जो होता है वो थोड़ा चेंज होता है, मार्क्स सेम होंगे आपके, वहाँ पे सब्जेक्ट थोड़ा अलग हो जाते हैं। अगर आपका ईयरली बेस है तो वहाँ पे सब्जेक्ट ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। सेमेस्टर वाइज में केवल चार ही पेपर होते हैं, लिखित पेपर होते हैं। अब कुछ यूनिवर्सिटी में क्या होता है, केवल लिखित क्वेश्चन मतलब लिखने के लिए क्वेश्चन आते हैं, और कुछ यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ जाते हैं स्टार्टिंग में 10 से 15 क्वेश्चन। तो हर यूनिवर्सिटी का जो रूल होता है वो अलग होता है, बाकी नंबर आपके सेम ही होते हैं। 2000 का पूर्णांक होगा आपका टोटल बीएड में, और सेमेस्टर वाइज अगर आपका हो रहा है तो 500 नंबर का टोटल पेपर होता है, चार सब्जेक्ट होते हैं, और फर्स्ट सेमेस्टर में चारों सब्जेक्ट के पेपर आपको जो है लिखने होते हैं। उसके बाद सेकेंड सेमेस्टर में भी उसी तरीके से होता है। थर्ड सेमेस्टर में क्या होता है, दो कॉलेज से आपको सब्जेक्ट मिलेंगे, दो आपके जो सब्जेक्ट रहेंगे वो ग्रेजुएशन के रहेंगे। जो भी आपका ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है, तीन सब्जेक्ट में से दो सब्जेक्ट आप लोग ले सकते हैं। देखिए मैं बता दूं, अगर आपका कॉम्बिनेशन नहीं है, ग्रेजुएशन में कॉम्बिनेशन नहीं है, तो आप लोग जो आपके ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है उसी को ले लीजिए, क्योंकि बीएड में कोई दिक्कत नहीं होती है। जो आपका ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है उसे कोई दिक्कत नहीं होती है। जो कॉम्बिनेशन देखा जाता है वो ग्रेजुएशन का देखा जाता है, ओके ना। जब टीजीटी एलटी ग्रेड की वैकेंसी आती है तो उसमें जो है केवल बीएड डिग्री मांगा जाता है, जो कॉम्बिनेशन देखा जाता है वो ग्रेजुएशन का देखा जाता है। अगर आपको कॉम्बिनेशन बनाना है, सपोज अगर आपका ग्रेजुएशन में हिंदी है, संस्कृत नहीं है, हिंदी की शिक्षक आप लोग बनना चाहते हैं नाइन्थ टेंथ में टीजीटी एलटी ग्रेड की वैकेंसी देखना चाहते हो, तो संस्कृत सब्जेक्ट से एक सब्जेक्ट से आप लोग जो है अपना ग्रेजुएशन टू ईयर का कर सकते हैं ओपन यूनिवर्सिटी से, ओके ना। तो बीएड में कोई भी सब्जेक्ट ले लीजिए, मतलब जो भी ग्रेजुएशन में हो तीन में से दो आप लोग ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, ओके ना। और फोर्थ में भी इसी तरीके से होता है, दो सब्जेक्ट के जो है लिखने होते हैं आपको आंसर, एंड दो आपके जो हैं ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट रहेंगे। तो इस तरीके से जो है चार चार सौ नंबर का पेपर होता है, सौ सौ इंटरनल आपका होता है कॉलेज की तरफ से, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से होते हैं, सौ नंबर का एक सब्जेक्ट होता है। अब इसमें तीस नंबर आपको जो है कॉलेज की तरफ से दिए जाते हैं, सत्तर आपके जो है लिखने होते हैं खुद से। तो ये एग्जाम पैटर्न है इसका। सिलेबस, सिलेबस आपको कहाँ से मिलेगा?
जहां आपका एडमिशन हुआ है वहां पे आप लोग जाइएगा, वहां पे खुद आपको जो है वहां पे सिलेबस आपको देंगे। बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का ईयरली वाइज है तो ईयरली वाला आपका जो है सिलेबस मिल जाएगा वहां पे आपको। ओके, खुद आप लोग टीचर से ले सकते हैं, क्योंकि मैं आपको नहीं प्रोवाइड कर सकता, क्योंकि 19 यूनिवर्सिटी हैं टोटल, समझ रहे हो ना, 19 यूनिवर्सिटी हैं, तो हर बच्चे अलग अलग यूनिवर्सिटी से हैं। देखिए मैं हो सकेगा तो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगा, जो भी मेरे पास होगा, जो भी यूनिवर्सिटी के सिलेबस होंगे, एग्जाम पैटर्न होंगे, तो मैं आपको जो है टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। तो टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको मिलती रहें बराबर ऐसी ही। अब टीचिंग कब लगती है? देखिए अगर आपका सेमेस्टर वाइज एग्जाम है तो आपकी जो टीचिंग लगेगी डियर वो लगती है थर्ड सेमेस्टर में। कब लगती है? थर्ड सेमेस्टर में। वहीं अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज में है एडमिशन, एडेड कॉलेज में है, तो आपकी जो टीचिंग होगी डियर वो पहले से ही स्टार्ट हो जाती है। जैसे डीएलएड में चारों सेमेस्टर में टीचिंग होती है, वैसे गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपका एडमिशन है, एडेड कॉलेज में एडमिशन है, तो आपको जो है टीचिंग दोनों साल करनी पड़ेगी और उसमें तीन तीन चार चार महीने की टीचिंग होती है और आपको कंपलसरी होता है करना। प्राइवेट में अगर आपका एडमिशन है तो कोई दिक्कत नहीं, करिए या ना करिए, कॉलेज से कांटेक्ट कर लीजिए, कुछ पैसे देके अपना जो है काम बना सकते हैं। जो प्राइवेट कॉलेज की जो टीचिंग होती है वो मात्र एक मंथ की होती है, ठीक है। अगर आपको करना है तो कर सकते हैं टीचिंग, आपके लिए बेटर ही रहेगा। तो थर्ड सेमेस्टर में आपकी टीचिंग लगती है, ईयरली बेस है तो आपका जो है सेकेंड ईयर में लगेगा। ओके, चलिए अब कौन सा सब्जेक्ट ने बीएड में, देखिए मैंने बताया ना फर्स्ट सेमेस्टर में सबके सब्जेक्ट सेम रहते हैं, चाहे आपका ग्रेजुएशन में बीएससी हो, चाहे बीए हो, चाहे बीकॉम हो, सबके सेम रहेंगे। सेकेंड में भी सेम रहेंगे। थर्ड में आपका चेंज हो जाता है। थर्ड में दो सब्जेक्ट आपके जो रहेंगे वो सबके सेम रहेंगे, दो सब्जेक्ट आपके बस ग्रेजुएशन के हो जाते हैं थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है। तो इस तरीके से आपका होता है एग्जाम पैटर्न, ठीक है। सॉरी यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना भूल गया, जो फोर्थ सेमेस्टर में आपका जो पेपर होता है उसमें चार सब्जेक्ट आपको लिखने होते हैं और वो भी सभी का कंपलसरी होता है। मतलब ग्रेजुएशन में कोई भी स्ट्रीम हो वो सब्जेक्ट आपको लेने ही पड़ेंगे, केवल थर्ड सेमेस्टर में आपको जो है सब्जेक्ट लेने पड़ते हैं, ओके ना। तो यही था वीडियो। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं, बाकी आपको खुद ही जानकारी हो जाएगी। मैंने थोड़ी सी जानकारी दे दी है यहाँ पे आप लोगों को ताकि डाउट ना रहे। बाकी कॉलेज में एडमिशन आप लोग ले लिए होंगे, आपको वहाँ पे सिलेबस भी मिल गया होगा, नहीं मिला है तो आप लोग कॉलेज से कांटेक्ट करिए, वहाँ से अपना सिलेबस ले लीजिए। और बेस्ट बुक कौन सी है, बेस्ट बुक देखिए आपको बीएड में ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जब आपका 15 से 20 दिन बचे या 30 दिन बचे तो मात्र जो एग्जाम टाइम में आपकी जो सीरीज आती हैं हर क्षेत्र में हर यूनिवर्सिटी के अलग अलग नाम से सीरीज आती हैं, कहीं विद्या के नाम से आएगी, कहीं एवन के नाम से आएगी, कहाँ कहीं जो है सहारा के नाम से आएंगे। तो कोई भी जो एग्जाम टाइम वाली जो सीरीज सीरीज आती है ना, उसे आप लोग लेके पढ़िएगा, उससे ही आपका काम हो जाएगा। अगर आपका लिखित पेपर हो रहा है तो खूब लिखिए, पेज फुल करके आइए, आप अच्छा नंबर लाएंगे एग्जाम में। ओके, अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं तो थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी पहले से। ओके, अगर ये सब्जेक्ट जो जैसे आपके बीएड में है तो बाल विकास जैसे आपका होता है, तो उसको अगर आप लोग पढ़ते हैं, रेगुलर क्लास वगैरह करते हैं, तो वो टेट में भी आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि टेट में तीस क्वेश्चन आपके आते हैं बाल विकास के। ओके ना, तो इसके अलावा कुछ भी डाउट रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। बाकी इंस्टाग्राम पे भी आप लोग मुझे फॉलो करके डीएम कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you so much.